नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का KD CLASSES में। इस वीडियो में सीटेट का पेपर सॉल्व करेंगे 21 december 2021 का, और इसमें पेपर वन में लैंग्वेज वन में हिंदी को सॉल्व करेंगे। चलिए देख लेते हैं, वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं। इसमें क्वेश्चन नंबर 91 से दिए हैं। ये सीटेट की ऑफिशियल साइट से पेपर डाउनलोड किया हुआ है, इसलिए इसमें 91 से 120 तक क्वेश्चन नंबर दिए हैं। इसमें स्टार्टिंग में गद्यांश दिया है और क्वेश्चन नंबर 91 है, पढ़ने की प्रक्रिया का प्रथम सोपान है डैश। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर तीन, पुस्तकों के प्रति आकर्षण। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चित्रात्मक पुस्तकें बच्चों को डैश प्रदान नहीं करती। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर फोर, सीमितता। Next question, question number 93, बच्चे की सृजनात्मकता में बाधक है। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर थ्री, बंधा बंधा बनाया कथ्य। ऑप्शन नंबर तीन सही है। Next question, question number 94, जब बच्चे चित्रों को देखकर प्रतिदिन प्रतिक्रिया व्यक्त करते हैं तो इसका अर्थ है कि बच्चे, इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर फर्स्ट, अवधारणाएं बन जा रहे हैं। ऑप्शन क्वेश्चन नंबर 94 है, इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर फर्स्ट, अवधारणाएं बना रहे हैं। Next question, question number 95, चित्रों व चित्रों पर बातचीत महत्वपूर्ण है क्योंकि, इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सेकंड, अधूरी व गलत अवधारणाएं संशोधित हो जाती हैं। ऑप्शन नंबर सेकंड सही है। क्वेश्चन नंबर 96, अवधारणाओं के बनने के संदर्भ में महत्वपूर्ण है। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सेकंड, संदर्भ युक्त परिवेश। Next question, question number 97, शारीरिक में प्रत्यय है। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर तीन, एक। Next question, question number 98, चित्रात्मक किताबों में चित्रात्मक शब्द है। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सेकंड, विशेषण।
Next question, question number 99, निम्न में से कारक चिन्ह नहीं है। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर तीन की। ऑप्शन नंबर तीन सही है इसका। Next question, question number 100, इसमें ये डबल क्वेश्चन दिए हैं, इसमें इसको छोड़ देंगे। 100 क्वेश्चन देखेंगे कौन सा है। इसमें पद्यांश दिया है और क्वेश्चन नंबर 100 है, बचपन को किसने समाप्त कर दिया है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर फर्स्ट, प्रगति की अपेक्षा। Next question, question number 101, कविता में बच्चा व्यस्त रहता है। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सेकंड, पढ़ने लिखने में। Next question, question number 102, कविता में बच्चों में भी ब्लड प्रेशर होने की बात कही गई है, इसका प्रमुख कारण है। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर फोर, प्रथम आने का तनाव। Next question, question number 103, दी गई कविता में किस बात पर बल दिया गया है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर तीन, बच्चों का बचपन न छीनने पर। ऑप्शन नंबर तीन सही है इसका। Next question, question number 104, रात भर कौन सा क्रिया विशेषण शब्द है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर तीन, कालवाचक। Next question, question number 105, प्रगति में उपसर्ग व मूल शब्द है। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर फर्स्ट, प्र प्लस गति। ऑप्शन नंबर फर्स्ट सही है। Next question, question number 106, 106 प्राथमिक स्तर पर चयनित बाल साहित्य में सर्वाधिक महत्वपूर्ण बिंदु है। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर दो, सार्थक पुनरावृत्ति। सार्थक पुनरावृत्ति इसका राइट आंसर है। Next question, question number 107, भाषा एक डैश है। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर फोर, नियमबद्ध व्यवस्था। Next question, question number one hundred eight. कक्षा तीन की हिंदी भाषा की पाठ्यपुस्तक में दिया गया अभ्यास औजारों के नाम खोजकर लिखना उदाहरण है। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर फोर, विषयों की शब्दावली से अनिवार्य परिचय का। ऑप्शन नंबर फोर सही है इसका। Next question, question number one hundred nine. मुझे बैंगनी रंग कतई अच्छा नहीं लगता, वाक्य में रेखांकित शब्द का मतलब बताओ। यह शब्द डैश। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर तीन, संदर्भ में शब्दावली का उदाहरण है। ऑप्शन नंबर तीन सही है इसका। Next question, question number one hundred ten. हमारे देश की डैश विविधता हमारा एक भाषाई डैश है। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर तीन, भौगोलिक विस्तार, भौगोलिक कॉमा विस्तार। Next question, question number one hundred eleven. प्राथमिक स्तर पर शिक्षा का माध्यम डैश ही होना चाहिए। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर फर्स्ट, मातृभाषा। Next question, question number one hundred twelve. विभिन्न प्रकार की शिक्षण सामग्री भाषा सीखने सिखाने की प्रक्रिया को डैश बनाती है। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर दो, रोचक। Next question, question number one hundred thirteen. किस विद्या में मौखिक अभिव्यक्ति के विकास की सर्वाधिक गुंजाइश है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर फोर, एकांकी। Next question, question number one hundred fourteen. किस विद्या में मौखिक अभिव्यक्ति के विकास की सर्वाधिक, ये क्वेश्चन रिपीट है। प्राथमिक स्तर के बच्चों में डैश और डैश के माध्यम में से लेखन कौशल का विकास किया जा सकता है। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर तीन, रेखांकन कॉमा चित्रांकन। ऑप्शन नंबर तीन सही है इसका। Next question, question number one hundred fifteen.
तुम्हारी परिचित नदी के किनारे क्या क्या होता है? सवाल बच्चों को डैश का अवसर देता है। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर दो, अपने अनुभवों को साझा करने। Next question, question number 116। भाषा अर्जन क्षमता डैश से संबंधित है। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर तीन, Chomsky. Next question, question number 117। Mona दूसरी कक्षा में पढ़ती है। वह पढ़ते समय अटकती है, संभवतः वह डैश। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर दो, dyslexia. Next question, question number 118। सुनी और पढ़ी कहानियों के आधार पर बच्चों के साथ कौन सी भाषाई गतिविधि सर्वाधिक महत्वपूर्ण है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर फोर, कहानी का प्रश्न निर्माण करना। Next question, question number 119। प्राथमिक स्तर पर हिंदी भाषा का आकलन करते समय आप किसे सर्वाधिक महत्वपूर्ण मानते हैं? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर एक, मौखिक अभिव्यक्ति। Next question, question number 120 और ये लास्ट क्वेश्चन, कविता के संदर्भ में सर्वाधिक महत्वपूर्ण है। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर एक, भावपूर्ण पठन। दोस्तों, अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो देखने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद।